ओके वेलकम स्टूडेंट्स तो यार, आज अगला टॉपिक हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, जो आपके पास है क्या? आपके पास अगला ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशंस ठीक है? ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशंस ओके जीपी ठीक हो गया डियर इसको बोलते बेसिकली क्या है? जीपी जैसे एपी आपने पढ़ लिया, ऐसे अपने पास क्या आ रहा है? जीपी आ रहा है। अब ये है क्या? देखो, उसके लिए कुछ एक आध सीक्वेंसेस मैं आपके सामने रख रहा हूँ, उनको देखते हैं, पहले फिर बात करते हैं क्या है। मान लिया एक सीक्वेंस तुम्हारे पास है two comma four comma eight sixteen thirty two and so on चलते रहा, एक सीक्वेंस ये है, ठीक है। और मैं एक सीक्वेंस और तुम्हारे पास रख रहा हूँ थ्री उसके बाद आपका नाइन फिर आपका ट्वेंटी सेवन फिर आपका eighty one and so on ये आपके पास इस सीक्वेंस में रखी। एक और ले लेते हैं सीक्वेंस एक और देख लें। ये आपके पास आया वन अपॉन नाइन फिर आपके पास है minus one upon twenty seven फिर आपके पास आया one upon eighty one and so on ठीक है? ये आपके पास तीसरी सीक्वेंस आई। भैया, इन तीनों में एक बड़ा शानदार सा तुम्हें पैटर्न देखने को मिलेगा। एक ऑब्जर्वेशन करते हैं। हर एक सीक्वेंस में second term upon first term third term upon second term fourth upon third इन सबका रेशियो सेम है चेक करके देख लें। Four upon two equal to आपका eight upon four equal to आपका sixteen upon eight equal to आपका कितना thirty two upon sixteen and so on सबका सब आपका कितना दे रहा है रेशियो टू दे रहा है, देख लो, है ना? और इसके अलावा इसमें देख लो nine by three twenty seven by nine eighty one by twenty seven सब में रेशियो कितना आ रहा है? Nine by three okay twenty seven by nine और उसके बाद eighty one by twenty seven and so on इन सब में रेशियो कितना आ रहा है आपका? थ्री आ रहा है ओके और इस वाले में देख लो one by minus one by twenty seven upon one by nine कितना आएगा? Minus one by twenty seven upon one by nine है ना? ये आया one by three minus one by three. ऐसे ही one by eighty one upon minus one by twenty seven ये भी आया आपका माइनस वन बाई थ्री, ठीक है? तो ये चलते रहेगा ऐसे। तो भैया इसमें देखने को क्या मिला? इसमें ये देखने को मिला कि अगर तुम्हारे पास कुछ इस तरह का सीक्वेंस है जिसमें कोई दो कंजिक्यूटिव टर्म्स का रेशियो सेम हो, ऐसी सीक्वेंस को हम क्या बोलते हैं? ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन बोलते हैं डियर ठीक है? अगर मैं इसको जनरल फॉर्म में प्रेजेंट करूँ तो इसका फ़र्स्ट टर्म जो है उसको ए कहते हैं और जो आपका रेशियो सेम आ रहा है उसको कॉमन रेशियो कहते हैं। अगर फ़र्स्ट टर्म आपका ए है, ठीक है, और जो कॉमन रेशियो आपका आ रहा है इक्वल रेशियो आपका आ रहा है, वो आर है, ठीक है, आर आपका क्या है कहा? कॉमन रेशियो कहा, ठीक है, कॉमन रेशियो कहा इसको हमने। तो भैया ये जो आपके पास कहानी आई, इस कहानी के तहत अगर मैं जीपी को प्रेजेंट करूँ तो ऐसा लिखा जाता है, general form of an GP. पहले डेफिनेशन लिख लेते हैं, a sequence a sequence A, ठीक है, A one, A two, A three, so on, A N and so on.
Is called is called GP is called GP if if ऐसा डियर कंडीशन ये होती है इसके लिए। अगर कुछ ऐसा मिल जाए, कोई A K plus one upon A K आपका क्या आए, सेम आए, ठीक है, कोई A K plus one upon A K कितना आए आपका, सेम आए, मतलब succeeding term upon preceding term का जो रेशियो आपका है वो क्या है, सेम आए, that is called GP, उसको हम जीपी बोलते हैं, ठीक है डियर। तो ये जीपी आई और इसी जीपी के बेसिस पर जो आपका ए वन है, है ना, ए वन आपका जो फर्स्ट टर्म है उसको बेसिकली ए बोलते हैं, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, फर्स्ट टर्म हो गया, और जो आपका आर है उसको क्या बोलते हैं, हमने कहा कॉमन रेशियो बोलते हैं, कॉमन रेशियो आपका ये आर हुआ, ठीक है। इन दोनों को लेकर अपने पास क्या आने वाली है, जनरल फॉर्म ऑफ जीपी आने वाली है, ठीक है। जीपी का हम जनरल फॉर्म लिखेंगे, ठीक है डियर। तो ये आपके पास आएगा, हेडिंग डालते हैं छोटी सी, general form of a GP, general form of a GP, GP का एक जनरल फॉर्म। अब भाई जनरल फॉर्म क्या होता है, बड़ा आसान, जैसे एपी का जनरल फॉर्म था वैसे ही अपने पास क्या आता है, जीपी का भी एक जनरल फॉर्म निकल के आता है। वो क्या होता है देखते हैं। देखो क्या है, ये है डियर, अगर ए है कॉमन रेशो आपके पास आर है तो फर्स्ट टर्म ए होता है, सेकेंड टर्म आपका ए आर होता है, थर्ड टर्म आपका ए आर स्क्वायर होता है, फोर्थ आपका ए आर क्यूब होता है, सो ऑन चलते रहा चलते रहा चलते रहा। देख लो, second term upon first term, third upon second, fourth upon third, सबका कॉमन रेशो आपका सेम are है, ठीक है। और अगर इसी में मैं एन टर्म्स की बात करूं, अप टू एन टर्म्स की बात करूं, एन टर्म लिखा जाएगा, देखो क्या होता है, ये तो मेरे पास क्या आ गया, जनरल फॉर्म आ गया, सिंपल सा आ गया, ठीक है, बिना दिक्कत के आया, कोई ऐसी इसमें परेशानी नहीं है, ठीक है। अच्छा, अगर मैं इसके एन टर्म की बात करता हूँ, ठीक है डियर, किसकी बात करता हूँ, एन टर्म की बात करता हूँ, तो ये होता है, देखो general term of a GP, GP का जनरल टर्म। इसी ऑब्जर्व पैटर्न को ऑब्जर्व करो, ए फर्स्ट टर्म है, है ना, फर्स्ट टर्म है तो इसमें क्या है, <clears throat> R की पावर ज़ीरो है, ठीक है। ए आपके पास है फर्स्ट टर्म, तो इसमें आर की पावर कितनी है, ज़ीरो है, देख लो, A R to the power zero. Second term आया तो आर के सर में वन आया, थर्ड टर्म आया तो आर के सर में टू आया, फोर्थ टर्म आया तो आर के सर में थ्री आया, ए सब में मेंटेन है, है ना। तो भैया एन टर्म में क्या होगा बताओ, एन टर्म में क्या होगा, ए तो रहेगा ही आर के सर में, देखो थर्ड फोर्थ है तो एक कम आ रहा है, थ्री है तो एक कम आ रहा है, टू है तो एक कम आ रहा है, वन है तो एक कम आ रहा है। एन ए टर्म में क्या होगा, एक कम, एन माइनस वन होगा या नहीं होगा, मानते हो इतना। तो भैया ये जो चीज़ मैंने लिखी यहाँ पे, इसको हमने नाम दिया क्या, जनरल टर्म। और यहाँ से मैं एक लाइन लिखूंगा, if A be the first term, A be the first term and Are the common ratio, are the common ratio. ठीक है, तो कहानी क्या आएगी यहाँ पे, therefore a n general term a n equal to a r to the power n minus one, बस हो गया। एक फॉर्मूला अपने पास जीपी का ये आया। ठीक है, आसान सा फॉर्मूला, आसान सा कॉन्सेप्ट, क्लियर हुआ डियर इतना। उसके बाद जनरल टर्म के बाद वही एन टर्म्स का सम हमारे पास आएगा और बाकी हमारे पास एक फॉर्मूला ज्योमेट्रिक मीन आएगा, बस एक्सरसाइज शुरू हो जाएगी हमारे पास। ठीक है, इतना नोट कर ले पहले, फिर आगे बढ़ाते हैं। देखो इतना हो गया होगा, फिर उसके बाद हमारे पास आता है क्या, sum to n terms of a geometric progression. Okay, sum to n terms of a GP, GP के एन टर्म्स का सम। ठीक है दोस्त, अब ये कैसे आता है, बड़ा आसान सा है ना। अगर मैं जीपी के एन टर्म के सम की बात करूँ तो एस लिखते हैं, ठीक है, एस लिखते हैं। पहला टर्म क्या था, ए, फिर ए आर, फिर ए आर स्क्वायर, फिर ए आर क्यूब, और कहानी आपकी आगे चलती रही। एन टर्म्स की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आएगा a r to the power n minus one. ठीक है, इतना मानते हो? ठीक है, इतना मानते हो अगर, तो इसको मैं इक्वेशन वन नाम दे देता हूँ। ठीक है डियर। अच्छा, इतना आने के बाद अगर मैं आर के बदले वन रखूँ, ठीक है, put r equal to one रखूँ, सम निकालने का एक तरीका है, आर इक्वल टू वन रखें तो बताओ एस कितना मिलेगा, ए प्लस आर की पावर, are आपका वन है, वन की पावर कितना ही वन होता है, यानी कि a plus a plus a plus up to so on plus a, n times आएगा ना, कितनी बार आएगा ए, एन टाइम्स आएगा। डियर ए को एन टाइम्स ऐड किया तो एस कितना आएगा आपके पास, ए एन आएगा। ये मेरे काम आने वाला है अभी। ठीक है, ए को एन टाइम्स ऐड किया ए एन आएगा, वन को एन टाइम ऐड करने पर जैसे एन आता है वैसे ही ए को एन टाइम ऐड ऐड करने पर ए एन आएगा। ठीक है, एक काम तो हमने ये किया, और एक काम हमने ये किया कि अगर आर आपका वन नहीं है, ओके, एक तो आपने क्या लिया कि अगर आर आपका वन है तो ऐसा, और एक if r does not equal to one, अगर आर आपका वन नहीं है तो ऐसे केस में मैं एक दूसरी सीरीज लिखता हूँ। देखो क्या सीरीज लिख रहा हूँ, जो एस वाली सीरीज थी ना, ठीक है, उसमें मैं ऐसा लिख रहा हूँ आर एस, ठीक है, आर एस, ओके, मतलब इस एस को मैंने आर से मल्टीप्लाई किया, ओके, तो क्या आएगा, a r plus a r square plus a r cube plus a r power four plus up to so on, a r power n minus one था ना, उसको आर से इंटू कर देंगे, कितना हो जाएगा, ए आर पावर एन हो जाएगा। ठीक है, बात की गहराई को समझना, हमने ये किया डियर, देखो ये एस को आर से इंटू किया, a r, a r square, a r cube, a r power four, चलते रहा, a r power n minus one into r किया तो ए आर पावर एन। ठीक है, बात समझ में आई इतनी। अच्छा, इतना जब आपके पास आ गया भाई, तो मैं इसको लगे हाथ इक्वेशन टू बोल देता हूँ।
ठीक है, इक्वेशन टू बोल दिया। अब एक काम करते हैं, बड़ा आसान सा काम करते हैं डियर, मैं यहाँ से माइनस करता हूँ इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को। ठीक है, ये किया मैंने, Equation two minus equation one. ठीक है, equation two minus equation one करने पर ध्यान से देखो, आर एस था माइनस एस था, है ना, R S minus S equal to. अब देखना बड़ी गजब चीज़ होने वाली है, बहुत गजब चीज़ होने वाली है। मैं इसको थोड़ा सा ऊपर करके आपको दिखाता हूँ, अगर माइनस करेंगे तो देखो क्या होगा, क्या होगा गौर से देखना। इसको इससे माइनस कर रहे हैं तो ये वाला पूरा माइनस ये वाला पूरा, ए आर से ए आर जाएगा, ए आर स्क्वायर से ए आर स्क्वायर जाएगा, ए आर क्यूब से ए आर क्यूब जाएगा, ए आर पावर फोर से ए आर पावर फोर जाएगा, ए आर पावर एन से देखो A R power N minus one है, यहाँ पे इससे पहले क्या होता होगा देख लो भैया, ध्यान से देखो क्या क्या जाने वाला है अब। हम्म, क्या क्या जाएगा, इसके पहले क्या होता होगा, एन माइनस वन से ये वाला चल देगा। ठीक है, अब बताओ क्या क्या बचेगा। ए का साथी कोई नहीं है जाने के लिए, ये बचेगा, और ए आर पावर एन का साथी कोई नहीं जाने के लिए ये बचेगा, क्योंकि इसके बाद अगर ए आर पावर एन होता तो वो जाता है नहीं भैया। तो अपने पास एक तो ये चीज़ बचेगी और अपने पास एक ये चीज़ बचेगी, और चूंकि हमने equation two minus equation one किया है तो क्या आएगा ज़रा बताओगे भैया। तो आपको समझ में आ गया है कि यहाँ पर जो सामान आने वाला है वो क्या आने वाला है, A R power N minus A आने वाला है। ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई आपके। तो बताओ डियर क्या मिलेगा अब। ये मैंने एस कॉमन लिया, आर माइनस वन हो गया, इक्वल टू यहाँ से ए कॉमन लिया, R power N minus one हो गया। तो यहाँ से भाई साहब तुम्हारे पास सम निकल के आ गया, क्या निकल के आया सम, एस इक्वल टू आपका आ गया A R to the power N minus one upon R minus one. लो भाई, ये जीपी के एन टर्म्स का सम हो गया। ठीक है, अभी हमारे पास एक्सरसाइज में केवल फाइनाइट जीपी आने वाली है जिसमें आपको नंबर ऑफ टर्म्स मालूम होंगे। उसके बाद इसी की सप्लीमेंट्री एक्सरसाइज में आप लोग इनफाइनाइट जीपी का सम भी पढ़ोगे, उसको हम वहाँ पे डिस्कस करेंगे। फिलहाल मैं केवल फॉर्मूला भी चलो वहीं डिस्कस करेंगे उसको आराम से। ठीक है, यहीं पे इसको केवल अभी यहाँ पे सम के लिए बात करते हैं, और ये आपका सम है S equal to A R to the power N minus one upon R minus one. आप चाहें तो ऊपर नीचे से माइनस कॉमन लेकर भी उसको लिख सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। आपको बुक में शायद ऐसा भी दिया हुआ है, S equal to A into one minus R power N upon one minus R दिया हुआ है। तो दोनों आपके पास एक ही है, ज़रूरत के हिसाब से आप जो लगाएं दोनों का आंसर आपका सेम आएगा। ठीक है डियर, इतनी बात समझ में आ गई आप लोगों के, इतना क्लियर हुआ। चलो कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं इसके, है ना, और उसके बाद फिर अगला जो कॉन्सेप्ट इसका है ज्योमेट्रिक मीन और जीपी की कंडीशन वाला, हम उसको उसी में इन्वॉल्व करेंगे आगे। ठीक है, एक आध कुछ क्वेश्चन एग्जाम्पल के तौर पे कर लेते हैं, फिर जाके आगे की चीज़ों पे आएंगे। ठीक है, देखो एक्सरसाइज 9.3 के क्वेश्चन पे आते हैं। एक क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ यहाँ से, क्वेश्चन तुम्हारे पास है, find twentieth and nth term of the GP, twentieth and nth term find करना है, ठीक है। किस जीपी का? जीपी ये है फाइव बाई टू, फिर फाइव बाई फोर, फिर उसके बाद फाइव बाई एट, और कहानी आपकी चलती रही। बहुत ही पिद्दा सा क्वेश्चन, बहुत ही पिद्दी सा। क्या करोगे? ए दिखाई पड़ रहा है भैया, ए कितना दिखाई पड़ रहा है? फाइव बाई टू दिखाई पड़ रहा है, है ना। उसके बाद आर कितना दिखाई पड़ रहा है? आर कैसे निकलता है? Second term upon first term, five by two, five से फाइव कैंसिल, टू से टू ज़्यादा बार कैंसिल, आर आपका वन बाई टू आ गया। क्या निकालना है डियर? ट्वेंटी एट टर्म। बताओ ए ट्वेंटी कितना होगा? A R to the power N minus one होता है ना, ट्वेंटी माइनस वन कितना हो जाएगा? नाइनटीन। रख दो वैल्यू, ए बोले तो फाइव बाई टू और आर बोले तो वन बाई टू की पावर नाइनटीन। सलीके से पेश कर लोगे तो कितना लिखा जाएगा? Five into one by two की पावर कितना आपका ट्वेंटी हो जाएगा। देखो टू की पावर नाइनटीन ट्वेंटी हो जाएगा। एक आंसर तो ये आ गया। और ऐसे ही एन टर्म बोलो क्या होगा? A R to the power N minus one होगा ना, तो एन टर्म कितना आ जाएगा तुम्हारे पास? ए बोले तो फाइव बाई टू, आर बोले तो one by two power N minus one, ठीक है। सॉल्व कर लो, टू की पावर वन, टू की पावर एन माइनस वन कितना हो जाएगा? टू की पावर वन अपॉन टू की पावर एन। तो क्या लिखोगे answer? Five into one upon two की पावर एन। बस छोड़ दो, इतना आंसर हो गया तुम्हारे पास ये, ठीक है। देखो अगला क्वेश्चन देखो फिर, find the twelfth term of a GP. GP का आपने ट्वेल्थ टर्म निकालना है, एट्थ टर्म आपको वन नाइन्टी टू दिया हुआ है और कॉमन रेशियो आपको टू दिया हुआ है, ठीक है। देखो यार कहानी ये है, आपको ए एट दिया है, कितना दिया है? One ninety two. A eight का मतलब A R to the power seven equal to one ninety two. R कितना दिया हुआ है? टू दिया हुआ है। रख दो value, A into two raise to the power seven equal to कितना आया? वन नाइन्टी टू, ठीक है। ए इक्वल टू आपका आ जाएगा one ninety two upon two की पावर सेवन, कितना होता है? Two one twenty eight, two to जा फोर टू जा एट, टू जा सिक्सटीन जा थर्टी टू जा कितना? हाँ ठीक है, वन ट्वेंटी एट होगा, है ना, वन ट्वेंटी एट हो जाएगा। उड़ा लो इसको, कितनी बार जाएगा ये? फोर से जाएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर टू जा एट, फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर एट जा थर्टी टू, है ना। इसके बाद आपका सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, सिक्सटीन थ्री जा forty eight, three by two आपका ए आ गया, ठीक है। ए आ गया भैया, और निकालना क्या है अपने को? ट्वेल्व टर्म निकालना है, निकाल लो फिर। Therefore twelve term equal to क्या हो जाएगा? Therefore A twelve equal to A R to the power eleven, तो ये आपका आ जाएगा ए बोले तो थ्री बाई टू, आर बोले तो टू की पावर इलेवन, यानी कितना आ गया? Three into two to the power ten, ठीक है। चाहो तो इसको सॉल्व कर लो, अदरवाइज आपका ये भी आंसर है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, ठीक है। वन जीरो टू फोर होता है शायद टू की पावर टेन, है ना। सॉल्व करके इसको थ्री से इंटू कर लो, आपको जवाब मिल जाएगा, है ना। खत्म सिंह वाला क्वेश्चन आराम से बन जाने वाला क्वेश्चन है, तो कोई दिक्कत इसमें आपको नहीं आएगी, ठीक है दोस्त। इतना क्लियर हुआ। अच्छा, इतना आने के बाद अगला क्वेश्चन देखें, एक और क्वेश्चन कर लेते हैं, उसके बाद जाके फिर ज्योमेट्रिक मीन वगैरह बाकी कॉन्सेप्ट पे हम लोग इन्वॉल्व हो जाएंगे, ठीक है। देखो अगला थर्ड क्वेश्चन थोड़ा इंपॉर्टेंट भी है और ध्यान रखना, अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन जो भी आपके पास आ रहा है, अगर प्रूफ करने वाला क्वेश्चन है तो मतलब वो इंपॉर्टेंट है, ख्याल रखना उसका। ओके, ये आपको फिफ्थ, एट्थ और इलेवन टर्म दिए हुए हैं। Eleven term, fifth, eighth and eleventh term of a GP are P Q and S, P Q and S ये आपको दिया हुआ है, ठीक है। तो प्रूफ करने को कह रहा है ना, proof that, proof that Q square equal to P S, ठीक है। अपने को ये लेके आना है, बहुत प्यारा सा खूबसूरत सा क्वेश्चन है डियर। देखो ध्यान से, फिफ्थ, एट्थ और इलेवन टर्म दिए हुए हैं, रख डालो वैल्यू। ए फाइव कितना दिया हुआ है, पी। ए फाइव का formula A R to the power four equal to आपको पी दिया हुआ है, इक्वेशन वन है ना। और एट्थ दिया हुआ है, ए एट इक्वल टू आपको क्यू दिया हुआ है, यानी कि A R to the power seven equal to Q दिया हुआ है, इक्वेशन टू हो गई। और ए इलेवन दिया हुआ है कितना आपको एस, यानी कि आपको A R to the power ten equal to कितना पता है, एस पता है, इक्वेशन थ्री हो गई, ठीक है। Q square equal to P S लेके आना है, तो आप चाहे तो राइट हैंड साइड निकाल लो या लेफ्ट हैंड साइड निकाल लो, ठीक है। तो राइट हैंड साइड लिखते हैं, आर एच एस अपना है पी एस, चलो पी एस को इंटू करते हैं। पी का वैल्यू कितना है भाई, A R to the power four है, एस का वैल्यू कितना है, A R to the power ten है, ठीक है। तो बताओ भाई पी एस कितना आया तुम्हारे पास, A square R to the power fourteen आया, ठीक है। बताओ पी एस को मैं और क्या लिख सकता हूँ, पी एस को मैं लिख सकता हूँ ऐसा, A R to the power seven का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ। देखो ए का स्क्वायर सेवन टू जा फोर्टीन, एक ही बात तो आई। तो dear P S equal to कितना मिल रहा है, A R to the power seven तुम्हारे पास कुछ है, कितना है, क्यू है, और बाहर से कितना आ गया, क्यू स्क्वायर इक्वल टू क्या आ गया आपका, एल आर से सॉल्व किया, एल एच एस मिल गया। लो डियर, ये हो गया तुम्हारे पास प्रूफ, ठीक है। तो ये तुम्हारे पास जीपी के कुछ क्वेश्चंस आए, इसके बाद के हम क्वेश्चंस अपने अगले वीडियो में करेंगे और उसके साथ ज्योमेट्रिक मीन वगैरह में इन्वॉल्व होंगे, ठीक है। आप चाहें तो इसके आगे के क्वेश्चन ट्राई कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ बहुत आसान है, आप लोग आराम से कर सकते हैं उसको, ठीक है। ट्राई करिएगा, एक बार देखिएगा उनको, उसके बाद बाकी हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में काम करेंगे, ठीक है। ख्याल रखिए अपना, बाय।